तो गोषिए सब करें किया डिए मैं इसको चेंज तो पर एंपपेछ निए उसको है कि हभी हम यह अजेंगे थाल सब्सेटरी नग्रस ने ऐन लीफालन खूर जो ठाटтории दिवाइडर हम और करें कि सब्दीर स्ट्रप्स का साइन है कि मलटिप्लाइं में नेक्स तर्म का हम रेंगे क्या क्रते हैं नीचे वाले टर्म उपर ले जाते हैं अपर ले जाएंगे और नीचे ले आएंगे तो यह हैं बैसटे हैं बढ़ नच ए फाइफ. टू उन्सार टू, थ्री फाइफ दा 15. 2 over 1, फिर हम क्या करेंगे, ऊपर वाले दुने numbers को multiply करेंगे, 7 multiply 2, भी नीचे दुने numbers को multiply करेंगे, 8 multiply 1, इधर हम क्या करेंगे, 7 to the 14, 8 multiply 1 is equal 8, next rollie questions को हम ऐसी solve करेंगे, जैसे हमने question number 1 solve किया है, इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम fraction में change करेंगे, fraction में change करेंगे, fraction में आपको बताया था, कि over के नीचे, जिसके नीचे कुछ भी नहीं है, उसके नीचे लगा लेना है, 1, यह अगी term पूरा question fraction में हो गया, ठीक है, तो फि product of numerator, product of denominator, means उपर वाले दोनों digits को multiply करेंगे, नीचे वाले दोनों digits को multiply करेंगे, 4 multiply 3 is equal 12, 1 multiply is equal 1, ठीक है, next जो हमारे पस जो question है, वो भी इसी तरह से है, हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको fraction में change करेंगे, यह हमने fraction में change कर दी है, then हम क्या करेंगे, हम sign change करेंगे, divian को multiply में change करेंगे, then next हम का reciprocal करेंगे, 8 को हम उपर लेजेंगे, 5 को हम नीचे ले आएंगे, 10 multiply 8, product of numerator, product of denominator, product of denominator, in questions में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम fraction में change करेंगे, fraction में मैंने change किया, over के नीचे मैंने वाल नका लिए, यह पूरी दर में question fraction में होगे, सबसे पहले हमने क्या किया है इदर हमने sign change किया, devian को change किया, multiply में, then फिर मैंने क्या किया, reciprocal करेंगे, नीचे वाली term को उपर लेगी, उपर वाली term को में नीचे ले आएंगे, product of numerator, दोनों उपर वाले digit को multiply, फिर नीचे वाले digit को multiply, 1 is equal 1, 8 multiply is equal 3, 24, then जो हमारा नीचे वाले question है, वो already ही fractions में है, तो उसम हम क्या करेंगे, simply हम sign change कर दी है, मैंने, फिर मैंने reciprocal ले लिया है, reciprocal लेने के बाद, उपर वाली दुनों terms को multiply, नीचे वाली terms को multiply, 1 multiply 4 is equal 4, 5 multiply 3 is equal 15, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लेगी हो, तो please subscribe my channel and click the bell icon.